आज हम बात करेंगे Redmi 9A के बारे में इस वीडियो के अंदर में आपको Redmi 9A के फुल स्पेक्स बताऊंगा साथ साथ ये भी बताऊंगा कि Redmi 9A इंडिया में किस प्राइजिंग के साथ लॉंच होगा तो अगर आप Redmi 9A के बारे में चालना चाते हो तो वीडियो एंड तक देखते रहना और हाँ गैस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरू कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना तो गए चले अफटावर्ट से Redmi 9A के स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं सबसे बहुत करते हैं फोन के डिस्प्ले की तो इस बार Redmi 9A में आपको 6.5 इंच HD प्लस IPS असरे डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा जो कि एक वाटर रॉप नौज के साथ आएगा सथ सथ यहाँ पर आपको Corning Gorilla Glass 5 की प्रोटेक्शन भी इस पॉन के अंदर देखने को मिल जाएगी तो डिस्प्ले के मामले में Redmi 9A इस बार आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा चले बात कर लेते हैं आप पॉन के बैटरी की तो यहाँ पर Redmi 9A में आपको 5000MH की बड़ी बैटरी देखने को मिल जाएगी जो कि 18W के Fast Charging Support के साथ आएगा आपको 18W का Charger Box के अंदर देखने को नहीं मिलेगा नौर्मल वही 10W का Charger Box के अंदर देखने को मिल जाएगा लेकिन आपको 18W का Fast Charging Support देखने को मिल जाएगा यानि कि आप अलग से 18W का Charger भाई कर सकते हो और फिर उसके बाद इस फोन को Full Charge मतलब थोड़ा Fast Charge कर पाऊगे और साथी साथ इस फोन के अंदर आपको Type-C Port भी देखने को मिल जाएगा तो यह था इस फोन का बैटरी तो बैटरी के मामले में भी यह फोन काफी अच्छा देखने को मिल जाता है च्छली बात कर लेते हैं फोन के कैमरा की तो यहाँ पर सिबसे पहले बात करते हैं रेर कैमरा की तो यहाँ पर guys अभी तक rare camera confirm नहीं है कि कितने setups देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको dual camera setup मिलेगा या triple camera setup देखने को मिलेगा लेकिन जैसा मुझे लगता है यहाँ पर आपको dual camera देखने को मिल सकता है अब budget smartphone में आपको quad camera setup नहीं मिलने वाला यहाँ पर आपको dual camera setup देखने को मिल सकता है या तो triple camera setup आपको इस phone के अंदर देखने को मिल सकता है front की बात करें तो front में आपको वही 8 megapixel का front selfie camera इस phone के अंदर देखने को मिल जाएगा चलिए बात करते हैं phone के processor की तो इस phone के अंदर आपको Mediatek का Helio G70 processor देखने को मिल सकता है guys यहाँ पर मेरे पिछले वीडियो में बताया था कि Redmi 9 में Mediatek Helio G70 processor होगा लेकिन guys ऐसा नहीं है अभी new leaks लिकल के आचुके जैसे पता चल रहा है Redmi 9 में यहाँ पर Mediatek Helio G80 देखने को मिलेगा और Mediatek Helio G70 आपको Redmi 9A में देखने को मिलेगा जो कि दोने smart phones powerful smartphone रहने वाले एक gaming के अमामले में और Redmi 9A में G70 है तो यानि कि आप PUBG जैसे games को easily high setting में प्ले कर पाऊगे तो यह था this phone का full specification pricing के बात करें तो guys this phone का जो starting price होगा हो 7 से 7 या 8000 रुपे रह सकता है आपको यह smartphone 7 से 8000 के pricing में इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है अब बात करतें कब तक यह smartphone इंडिया के अंदर launch होगा तो guys आपको एक बात याद है कि यहाँ पर Redmi 8 जब launch हुआ था वो I think so September के end में कुछ launch हुआ था रेड्मी 8 है और वहीं पर उसके 10 से 15 दिन बाद यहाँ पर Redmi 8 लॉंच हो चुका था याज गैस बस 10 से 15 दिन बाद यहाँ पर Redmi 8 को इंडिया के अंदर launch कर दिया था तो आपको इस बार भी अगर सबसे पहले Redmi 9 को launch करते हैं तो लगबग 15 से 20 दिन बाद रेड्मी 9 है भी इंडिया के अंदर launch हो जाएगा और हाँ गैस अब काफी लोगों कोशन आएगा कि रेड्मी 9 कब तक इंडिया के अंदर launch होगा तो गैस यहाँ पर Redmi 9 आई थिंस हो यहाँ पर May के end में या तो चून के first week तक यह Redmi 9 इंडिया के अंदर launch हो सकता है और जैसे ही Redmi 9 launch हो जाएगा उसके 15 से 20 दिन बाद आपको Redmi 9 ने भी इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएगा तो गैस यह था इस फोन का full specs price तो गैस अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब स्क्राइब कर के साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना